Hello kids, good morning, how are you all? I hope you all are fine. बच्चों हमने हमारी last Hindi की class में क्या सिखा था? Do you remember? Yes, हमने हमारी last Hindi की class में revision किया था मात्राओ का, जो की हम पहले पढ़ चुके हैं. उसमें कौन-कौन सी मात्रा थी? आ की, छोटी, बड़ी की, छोटा उवर, बड़ाओ की मात्रा का हमने revision किया. Yes, today I am going to teach you A की मात्रा, A से AD की मात्रा हम सिखेंगे. Okay, so please all of you take out your Hindi notebook, pencil and eraser. Yes, first of all write down today's date. Today's date is 28, 8 months and 2021 year. फिर आपको heading लिखना है, A की मात्रा है ना, जो की इस तरह से लगेगे. Yes, पहले हम एक वर्ण पे मात्रा को लगाना सीखेंगे. Okay, yes, तो आपको, फिर हमको आज दिखेंगे, एक और दो वर्ण वालो का, दो वर्ण वाले शब्द बनाना हम सीखेंगे. तो सबसे पहले लिखेंगे, दो वर्ण वाले शब्द, ओके, इस तरह से आपको पहले लिखना है, पिर नम्बर वर्ण लिखेंगे. हम पहले एक वर्ण पर मात्रा को लगाना सीखेंगे. सबसे फॉर्स्ट है कर प्लस एकी मात्रा. कर पे एकी मात्रा लगने पर के है ना, यह क्या हो गया? के. इस तरह से नम्बर सेकेंड पर जैसे की है यह र, र प्लस एकी मात्रा, तो क्या शब्द बना? रे. इस नम्बर थ्री पर द प्लस एकी मात्रा, दे. तो इस तरह से जितने भी व्यंजन हैं, उन पर हम एकी मात्रा लगाएंगे, तो उसका उच्छारन चेंज हो जाएगा. अब हम दो वर्ण वाले शब्दों को करेंगे नम्बर फॉर पर लिखेंगे, कर प्लस, प्लस ल, प्लस एकी मात्रा. क पे अज़ी हम पहले पर चुके, क पे अज़ी मात्रा लगीगी तो का, ल पे एकी मात्रा ले, का ले. तो ये शब्द क्या बन गया? का ले. नंबर 5 पे हैं म प्लस एकी मात्रा म पी एकी मात्रा लगने से इसका उचार न हो गया मी और ल पी एकी मात्रा लगने से ले मे ले है ना यह क्या शब्द बना मे ले ओके, येस नमबर 6 पे हम लिखेंगे नमबर 6 पे लिखेंगे जह प्लस बड़ा उकी मातरा प्लस लव प्लस एकी मातरा जह पे उकी मातरा लगने से जू ले क्या शब्द बना जू ले ओके, येस, नेक्स्ट बनाएंगे, नम्बर सेवन पर कः प्लस एकी मात्रा, प्लस लव प्लस एकी मात्रा, कः पे एकी मात्रा लगने से के और लव पे एकी मात्रा लगने से ले, के ले, येस, तो हम दिखेंगे, के ले, next number 8 पर हम लिखेंगे ख प्लस एकी मात्रा प्लस ल yes तो ख पर एकी मात्रा लगने से खेल yes तो यह क्या होगा शब्द खेल next is number 9 पर हम लिखेंगे the प्लस एकी मात्रा प्लस ख the पर एकी मात्रा लगने से दे ख yes फिर next नीचे हम लिखेंगे same homework और यह आज आपका homework है जो आपको करके अपने ग्रूप में send करना है okay yes बबाई take care